तो guys mg motors ने launch किया उनके hectare का facelift 2023 model जिसमें ज्यादा कुछ changes नहीं है बस इसके interior, exterior और front में थोड़े बहुत changes है बाकी look तो पहले जैसी same है इसके front की बात कर तो नहीं बड़ी chrome pattern में grill मिल जाएगी जिससे इसकी look काफी तगली लगती है और इसकी नहीं grill की वज़े से इसकी road presence भी काफी बढ़ जाएगी और उसके साथ fresh bumper देखने को मिलेगा chrome touches के साथ में LED headlight and LED DRLs देखने को मिलते है और उसके साथ नीचे हमें LED fog lamps मि मिलेंगे इसके side look की बात कर तो side से वही हमें chrome की window line मिलती है window के नीचे door handle पे हमें chrome touches मिल जाते है side से हमें कोई difference नहीं मिलते roof rails मिलते है 18 inch diamond cut alloy will मिलेंगे इसके rear look की बात कर तो rear में हमें hectare के पहले पूराने model में सिप reflectors मिलते थे लेकिन इस new facelip model में हमें continuous LED tail light मिल जाती है और उसी के साथ rear parking sensor 360 degree cameras मिल जाते है rear bumper हमें थोड़े changes के साथ मिलता है और उसी के साथ shark pin antenna rear wiper washer defogger high mount stop lamp ये सारी चीज़े हमें देखने को मिल जाती है इसके rear में जो हमें internet inside का badge मिलता था वो अभी इस model में नहीं मिलेगा बस center में hectare का badge मिलता है इसके interior की बात कर तो premium and redesign interior देखने को मिलेगा और बहुत सारे new feature देखने को मिलेंगे जिसमे lane departure warning, air bag ये सभी बड़िया safety feature मिलेंगे और उसी के साथ ambient lighting पहले के hectare के model में हमें dial वाला meter मिलता था बट अब इस facelift model में हमें fully digital meter मिलेगा silver finish में AC vents मिलते हैं soft touch dashboard मिलेगा इसके engine specs की बात कर तो इसमें 2 engine option मिलेंगे एक petrol और एक diesel petrol में हमें 1.5 liter 4 cylinder petrol engine मिलेगा जो की 140 bhp power और 250 nm का torque generate करता है जिसमें हमें hybrid और non hybrid का option भी मिल जाता है और diesel में 2 liter turbo diesel engine जो की 170 bhp power और 3500 nm का torque generate करता है ये सिप 6 speed manual transmission में मिलेगा क्यूंकि MG actor के diesel option में हमें सिप manual transmission का ही option मिलता है इसके sitting capacity की बात कर तो ये में 5,6 and 7 sitter option में मिलेगी और ये total 7 color options में मिलेगी और इसके expected launch की बात कर तो 5 January 2023 को launch हो जाएगी इसके expected price की बात कर तो 23 lakh से 27 lakh एक showroom इंडिया तो कैसे लगी आपको MG actor comments में ज़रूर बताना इस वीडियो में बस इतना ही वीडियो पसन है तो वीडियो को लाइक करो चैनल सब्सक्राइब करो बेल आइकन दबा कर इस वीडियो को शेर कर देना मैं मिलता हूँ तुमसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जेहिन जे बारत